इन दिनों क्लीमेंटीन बीरमा की सिलाई मशीन पूरे दिन चलती है, क्योंकि अब वो डीजल जनरेटर से आने वाली बिजली पर निर्भर नहीं हैं। वो कपड़े सिलती हैं और एम्बांग गाँव में रहती हैं, जो नेशनल ग्रिड से नहीं जुड़ा है। ये नई सिलाई मशीन सौर ऊर्जा से चलती है।
Ça a beaucoup changé dans ma vie parce que, premièrement, je travaille, je travaille rapide, je reçois mes clients.
इसने मेरी ज़िंदगी बदल दी है। मैं ज़्यादा तेज़ी से काम कर सकती हूँ तो मुझे ग्राहक नहीं गंवाने पड़ते हैं। जब कोई ग्राहक आता है तो मैं फुर्ती से काम पूरा कर सकती हूँ।
Au moment, chaque fois que j'ai un client devant moi, je travaille, c'est rapide.
ये सिलाई machine Green Youth Association of Cameroon ने दान दी है, जो हरित ऊर्जा को बढ़ावा देने वाली इस योजना के लिए एम्पावर कंपनी के साथ हाथ मिला चुका है। कैमरून में ऊर्जा की मांग बहुत है, लेकिन आपूर्ति विश्वसनीय नहीं है। ग्रामीण इलाकों में 60 फ़ीसदी से ज़्यादा गाँव ग्रिड से नहीं जुड़े हैं। शहरों में भी बिजली जाना असामान्य नहीं है।
On sait qu'il y a beaucoup de communautés hors réseau électrique.
हमें पता है कि कई समुदाय ग्रिड के बाहर हैं, इसीलिए हमने ग्रामीण इलाकों पर ध्यान देने का फैसला किया।
C'est comme ça que les acteurs ruraux s'y retrouvé. On s'est dit qu'il y a également les éléments de délestage en ville.
लेकिन हम जानते हैं कि शहरों में भी अक्सर बिजली जाती है, इसलिए हमने तय किया कि पायलट प्रोजेक्ट में हम शहरी और ग्रामीण दोनों इलाकों में लोगों को सिलाई मशीन मुहैया कराएँगे।
On s'est dit, OK, comme c'est un projet pilote, il faudrait voir les expériences un peu d'utilisation des machines en ville, autant en ville qu'en milieu rural.
करीब 40 सिलाई मशीनों के सेट की कीमत सैकड़ों यूरो है। इन्हें मुख्य तौर पर ग्रामीण महिलाओं में बांटा गया है। एक सेट में एक बैटरी और सोलर पैनल शामिल है, जो कि सिलाई मशीन और तीन लैंपों को ऊर्जा देता है।
C'est un équipement innovant.
ये बहुत इनोवेटिव सेट है।
C'est la première fois qu'on l'utilise au Cameroun.
ये पहली बार है जब कैमरून में ऐसी कोई चीज़ इस्तेमाल हो रही है और पहली बार एम पावर इस उपकरण को जुटा रहा है।
C'est la première fois que ces équipements sont rentrés dans le stock de Empower.
बेशक इन सेट्स को सर्विस करना होगा और उसमें भी कुछ चुनौतियाँ आएँगी।
Ça fait que il y a des défis de maintenance.
सर्विसिंग का काम एम्पावर करती है और फिनलैंड का एक एनजीओ इस प्रोजेक्ट को आर्थिक मदद दे रहा है। युवा महिलाओं को सिलाई मशीन देने से पहले उन्हें कपड़े सिलने का प्रशिक्षण और मशीन इस्तेमाल करना सिखाया जाता है। क्लीमेंटीन बीरमा प्रशिक्षुओं में से एक हैं। ये योजना उनके लिए बड़ा अवसर है।
C'est vraiment le désœuvrés qui sont en formation, qui après ne sauront pas quoi vraiment faire.
हम जिन महिलाओं को ट्रेन करते हैं वो सामाजिक तौर पर वंचित हैं। हमारी मदद के बिना उन्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि उनके परिवार सिलाई मशीन नहीं खरीद सकते।
Donc, je ne suis même pas sûre que les familles pourront leur doter des machines.
प्रशिक्षुओं का कहना है कि इन सिलाई मशीनों से ज़िंदगी आसान हो जाती है।
Avant, on avait souvent des problèmes pour coudre, on finit de faire la coupe.
पहले हमेशा ही दिक्कत रहती थी। आप कपड़ा काट लेते थे, लेकिन मशीन काम नहीं करती थी।
Les machines dérangeaient souvent, mais depuis qu'on a eu ces machines-là, on n'a plus les difficultés pour coudre.
इसकी मदद से कपड़े सिलना काफ़ी आसान हो गया है।
ये प्रोजेक्ट फरवरी 2022 में शुरू हुआ और अब भी पायलट चरण में है। उम्मीद है ये आगे जारी रहेगा।
L'énergie solaire, euh, les écologistes l'ont pensé pour euh, l'environnement, mais aujourd'hui, c'est c'est en fait, c'est pour la société, c'est pour euh, améliorer le cadre de vie, même si les gens n'ont pas vraiment conscience de
पर्यावरण समूहों के हिसाब से सौर ऊर्जा पर्यावरण के लिए अच्छी है, लेकिन अब हम देख सकते हैं कि ये समाज के लिए भी अच्छी है। ये लोगों का जीवन स्तर बेहतर बनाती है, भले ही ये पहली वो बात नहीं है जो लोगों के दिमाग में आती है।
क्लीमेंटीन बीरमा भी इससे सहमत हैं। उन्हें अपने गाँव में अगुआ होने पर गर्व है और अपनी सिलाई मशीन पर भी।
C'est tellement joli d'abord, quand on me voit même rentrer avec le toit, chacun admire ça entre mes mains.
सबसे पहली बात तो ये कि ये बड़ी प्यारी है।
D'autres viennent même d'abord pour voir ça.
जब मैं इसे घर ले गई तो सबने इसे बहुत सराहा।
C'est tellement joli. On admire, d'autres viennent même me poser des questions sur la machine, comment ils peuvent faire pour avoir la même machine.
अब सब आकर पूछते हैं कि उन्हें ये कैसे मिल सकती है।
अगर कैमरून के हर घर में सौर ऊर्जा से चलने वाली एक भी सिलाई मशीन हो तो इससे बहुत फायदा होगा।